जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 14 नवंबर दिन शनिवार को दीपावली मनाई जाएगी। सबसे पहले आप सभी लोगों को हमारी तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, यह दिन माँ महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। यदि आप पूरे विधि विधान से माँ लक्ष्मी की पूजा करेंगे तो निश्चित रूप से आपको उनकी विशेष कृपा प्राप्त होगी। आपको बता दें कि दीपावली की पूजा प्रदोष काल में करना बेहद शुभ माना जाता है। प्रदोष काल में स्थिर लग्न में पूजा करने से माता लक्ष्मी आपके घर में ठहरती हैं, इसलिए दिवाली की पूजा में शुभ मुहूर्त का विशेष महत्व होता है। इसलिए आप शुभ मुहूर्त देखकर ही पूजा संपन्न करें। अगर आप सूर्यास्त के बाद प्रदोष काल के दौरान स्थिर लग्न वृषभ में पूजा करते हैं तो इस लग्न में पूजा करने से माता का स्थायी वास रहता है। और इसके बाद अर्धरात्रि में सिंह लग्न भी स्थिर लग्न होता है। आप इस समय भी लक्ष्मी पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा तांत्रिक पूजा के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त महानिशित काल का रहता है। इस दौरान माता काली की विशेष पूजा का विधान है, या जो लोग मंत्र तंत्र सिद्धि करना चाहते हैं उनके लिए भी यह मुहूर्त सर्वश्रेष्ठ रहता है। दोस्तों, प्रदोष काल के समय भगवान गणेश, माता लक्ष्मी और कुबेर भगवान की पूजा करनी चाहिए और साथ ही साथ आप भगवान विष्णु, माँ सरस्वती और काली जी की भी पूजा करें। इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। और एक बात का ध्यान रखें कि लक्ष्मी पूजन के बाद आप अपने घर के हर कमरे में शंख, घंटी या थाली चम्मच जरूर बजाएं। ऐसा करने से घर की नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाती है और साथ ही माँ लक्ष्मी की बड़ी बहन अलक्ष्मी यानी कि दरिद्रता घर से बाहर चली जाती हैं और माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में होता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जहाँ अलक्ष्मी होती है वहाँ माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती हैं। इसीलिए दिवाली पूजन से पहले घर की साफ सफाई जरूर करनी चाहिए। इसके अलावा आप लक्ष्मी पूजन में पीली कौड़ी भी जरूर रखें, इससे माता लक्ष्मी आपके घर की ओर आकर्षित होंगी। इसके अलावा पूजन में साबुत नमक, साबुत धनिया और खड़ी हल्दी भी जरूर रखें और पूजन के बाद इसे आप अपने घर की तिजोरी में रख दें। इससे आपके घर में धन की बरकत सदैव बनी रहेगी। और हो सके तो दिवाली के दिन उपवास करना चाहिए और महालक्ष्मी पूजन के बाद ही भोजन ग्रहण करना चाहिए। इसके अलावा एक बात का भी ध्यान रखें कि आप इस दिन अपने बही खाते, कंप्यूटर, तराजू आदि की भी पूजा जरूर करें। इससे आपके घर में बरकत बनी रहेगी। और साथ ही साथ इस दिन श्री सूक्त का पाठ, कनक धारा या विष्णु सहस्त्र नाम का भी पाठ जरूर करें। इससे भी आपको विशेष लाभ मिलेगा।
चलिए अब जानते हैं दिवाली लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। तो आपको बता दें, लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त शाम पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग एक घंटा पचपन मिनट की रहेगी और प्रदोष काल शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर रात आठ बजकर छः मिनट तक रहेगा और वृषभ काल शाम पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। ये स्थिर लग्न है। आप इस शुभ मुहूर्त में पूजा करेंगे तो माँ का स्थायी वास आपके घर में बना रहेगा। और एक बात बताना चाहूँगी कि प्रदोष काल का समय सूर्यास्त के छः घड़ी बाद का होता है और यह समय हर शहर में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए अगर आप अपने शहर का एग्जैक्ट टाइम जानना चाहते हैं तो आप कमेंट में अपने शहर का नाम लिखकर पूछ सकते हैं। मैं आपको आपके शहर में लक्ष्मी पूजा मुहूर्त का एग्जैक्ट टाइम बताऊंगी। चलिए अब जानते हैं महानिशित काल के मुहूर्त की। तो महानिशित काल का समय रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर बत्तीस मिनट पर रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग तिरपन मिनट की रहेगी। और सिंह काल रात बारह बजकर एक मिनट से लेकर रात दो बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। और बात करें दिवाली शुभ चौघड़िया मुहूर्त की, तो अपराह्न का मुहूर्त दोपहर दो बजकर सत्रह मिनट से लेकर शाम चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। और सायंकाल का मुहूर्त शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर शाम सात बजकर सात मिनट तक रहेगा। और रात्रि मुहूर्त रात आठ बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर रात एक बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। और प्रातःकाल मुहूर्त सुबह पाँच बजकर चार मिनट से लेकर सुबह छः बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, आप इन शुभ मुहूर्त में अपनी दिवाली पूजा संपन्न कर सकते हैं। तो बोलो लक्ष्मी माता की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।